मणिपुर में तीन मई से शुरू हुई हिंसा थमने का नाम ही नहीं ले रही है। हालाँकि बीच में केंद्र सरकार की तरफ़ से दावा किया गया था कि अब वहाँ पर हत्याएँ नहीं हो रही हैं, लेकिन बीच बीच में ऐसी घटनाएँ जारी हैं। मंगलवार सुबह कांगपोकपी ज़िले में तीन लोगों को गोली मार दी गई। तीनों व्यक्ति कुकी समुदाय से बताए गए हैं, जो एक वाहन में सवार थे। इरेंग नागा गाँव के निकट उपद्रवियों ने उन पर हमला कर दिया। मणिपुर हिंसा में मारे जाने वाले लोगों की संख्या लगभग 200 तक जा पहुँची है। दूसरी तरफ़ राज्य में तैनात सुरक्षा बलों के बीच भी तनाव पैदा हुआ है। कई दफ़ा सुरक्षा बल एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। बीएसएफ के पूर्व एडीजी एस के सूद कहते हैं कि मणिपुर की हिंसा अब कंट्रोल से बाहर जाती दिख रही है। वहाँ पर आर्मी है, असम राइफल है, सीएपीएफ है और मणिपुर पुलिस है, मगर हिंसा थम नहीं रही है। अगर वाकई मणिपुर में हिंसा को रोकना है, कानून व्यवस्था स्थापित करनी है तो उसके लिए अनुच्छेद 356 का इस्तेमाल बैलिस्टिक शील्ड बन सकता है। पूर्व एडीजी एस के सूद के मुताबिक दूसरे राज्यों की तरह मणिपुर भी भारत का ही अभिन्न हिस्सा है। केंद्र सरकार को अभी तक वहाँ पर शांति स्थापित कर देनी चाहिए थी। तीन मई को शुरू हुई हिंसा अभी तक थम नहीं सकी है। लोग मारे जा रहे हैं, सुरक्षा बलों पर हमले जारी हैं। पिछले कुछ समय से मणिपुर में जो हालात देखने को मिल रहे हैं, वे बहुत खतरनाक हैं। दो समुदायों के बीच बफर जोन बनाकर शांति स्थापित करने का जो प्रयास किया गया, वह सफल नहीं हो सका। इसके बावजूद हत्याएँ हो रही हैं। उन्होंने कहा, मौजूदा समय में तो वहाँ पर तैनात सुरक्षा बल ही एक दूसरे के सामने आ रहे हैं। कई ऐसी घटनाएँ हो चुकी हैं जब सुरक्षा बलों के बीच में टकराव होने के पूरे आसार बन गए थे। कभी तो असम राइफल के सामने मणिपुर पुलिस आ जाती है तो कभी सेना को ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ता है। सीएपीएफ को लेकर भी ऐसी ही खबरें सुनने को मिल रही हैं। जब सशस्त्र बल ही एक दूसरे के सामने आ जाएँ तो हालात की गंभीरता को समझा जा सकता है। तीन हज़ार से ज़्यादा घातक हथियार उपद्रवियों के हाथ में हैं। उनके पास भारी मात्रा में गोला बारूद है। बतौर एस के सूद वर्तमान परिस्थितियों में वहाँ पर अनुच्छेद 356 का इस्तेमाल कर राष्ट्रपति शासन लगाया जाए। राज्य को प्रयोगशाला न बनाई जाए, कानून व्यवस्था की ज़िम्मेदारी से पुलिस को मुक्त किया जाए। पहले कहा गया कि असम राइफल कुकी समुदाय का समर्थन कर रही है, अब वैसे ही आरोप आर्मी और सीएपीएफ पर लगाए जा रहे हैं। दो समुदायों की हिंसा के बीच वहाँ पर तैनात सुरक्षा बलों में आपसी मतभेद और तनाव सामने आना एक खतरनाक सिग्नल है। सोमवार को लहंग किचोई गाँव के सात नेओ तुबोई, नगा मिनलुल लोहोवम और नगा मिनलुन किपगैन को मार दिया गया। गत शुक्रवार को भी पल्लैल इलाके में भारी गोलीबारी हुई थी, उसमें भी दो लोग मारे गए थे। असम राइफल्स का एक और मणिपुर पुलिस के तीन जवान घायल हो गए थे। तीन ग्रामीणों की हत्या को लेकर आदिवासी एकता समिति ने सरकार को चेताया है। अपने एक बयान में समिति का कहना है कि निर्दोष कुकी जो सामान्य ग्रामीण थे, उनकी निर्मम हत्या बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मणिपुर में जब पर्याप्त संख्या में सुरक्षा बल हैं तो ऐसे में किस तरह से दिन दहाड़े हमला हो रहा है?
लोगों के घरों को आग के हवाले किया जा रहा है। समिति ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से आग्रह किया कि वे तुरंत घाटी में स्थित सभी जिलों को सशस्त्र बल अधिनियम के तहत अशांत क्षेत्र घोषित करें। कांग्रेस पार्टी के मणिपुर प्रभारी भक्त चरण दास पहले ही कह चुके हैं कि वहाँ पर स्थिति बहुत गंभीर है, वहाँ की हिंसा सुनियोजित लगती है। राज्य में शांति बहाली सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रपति शासन लगाने की जरूरत है। पुलिस स्टेशनों से लूटे गए घातक हथियार उपद्रवियों के हाथ में हैं। पिछले दिनों मणिपुर पुलिस ने असम राइफल्स के जवानों के खिलाफ ही एफआईआर दर्ज कर ली थी। असम राइफल्स की नौवीं बटालियन के सुरक्षा कर्मियों के खिलाफ वह एफआईआर बिष्णुपुर जिले के फोउगा कचाऊ इखाई पुलिस स्टेशन में दर्ज की गई थी। अब सुरक्षा एजेंसियों को ऐसे अलर्ट भी मिल रहे हैं कि वहां भीड़ में प्रतिबंधित आतंकी समूह United Nation Liberation Front of People's Liberation Army द्वारा प्रायोजित आतंकी शामिल होने लगे हैं। तेंगनौपाल जिले के पैलेल में इस तरह की घटना में एक सैन्य अधिकारी पर गोलियां चलाई गई। वहां पर दो की करीब चार दर्जन लोग घायल हो गए थे। मणिपुर में तामेंगलोंग, चंदेल, उखरुल और सेनापति जिलों का नगा जनजाति के बाहुल्य वाला क्षेत्र माना जाता है। पिछले दिनों नगा समुदाय के हजारों लोगों ने प्रदर्शन किया था। दरअसल मणिपुर की मौजूदा परिस्थितियों में नगा समुदाय खुद को असुरक्षित समझने लगा है। जब से वहां पर हिंसा शुरू हुई है, उसी के साथ ही खबर फैलती जा रही है कि सरकार पहाड़ के कुछ क्षेत्र में कुकी समुदाय के लिए अलग प्रशासनिक व्यवस्था कर सकती है। इसी डर से नगा समुदाय के लोगों ने अपने प्रदर्शन के माध्यम से केंद्र सरकार तक ये संदेश पहुंचाया है कि मणिपुर के पहाड़ी जिलों के लिए जो भी अलग से प्रशासनिक व्यवस्था तैयार हो, मगर उसमें किसी भी तरह से नगा समुदाय के हित प्रभावित नहीं होने चाहिए। केंद्र के साथ नगा समुदाय की जो शांति प्रक्रिया चल रही है, उसकी भावना को ठेस न पहुंचे। दूसरी ओर हिंसा के बाद कुकी इलाकों में अलग प्रशासनिक व्यवस्था की मांग तेज होती जा रही है। हिंसा के बाद वहां पर लोगों में ही नहीं बल्कि सरकारी विभागों में भी समुदाय के आधार पर रेखा खींच चुकी है। ब्यूरो रिपोर्ट, नई दिल्ली।